यहन्ना का प्रकाशित वाक्य बारवा अध्याय फिर स्वर्ग पर एक बड़ा चिन्ह दिखाई दिया अर्थात एक स्त्री जो सूर्य ओढ़े हुए थी और चांद उसके पाउं तले था और उसके सिर पर बारह तारों का मुकुट था और वह गर्भवती हुई और चिलाती थ क्योंकि प्रसव की पीड़ा उसे लगी थी और वह बच्चा जन्ने की पीड़ा में थी और एक और चिन्ह स्वर्ग पर दिखाई दिया और देखो एक बड़ा लाल अजगर था जिसके साथ सिर और दस सींग थे और उसके सिरों पर साथ राज मुकुट थे और उसकी पूँ वह बच्चा जने तो उसके बच्चे को निगल जाए और वह बेटा जनी जो लोहे का दंड लिये हुए सब जातियों पर राज्य करने पर था और उसका बच्चा एका एक परमेश्वर के पास और उसके सिहासन के पास उठा कर पहुँचा दिया गया और वह स्त्री उस कह तयार की गई थी कि वहाँ वह 1260 दिन तक पाली जाए फिर स्वर्ग पर लडाई हुई मिकाईल और उसके स्वर्ग दूत अजगर से लडने को निकले और अजगर और उसके दूत उससे लड़े परंतु प्रबल न हुए और स्वर्ग में उनके लिए फिर जगह न रही औ और वह बड़ा अजगर अर्थात वही पुराना सांप जो इबलीस और शेतान कहलाता है और सारे संसार का भर्माने वाला है प्रत्वी पर गिरा दिया गया और उसके दूत उसके साथ गिरा दिये गए फिर मैंने स्वर्ग पर से यह बड़ा शब्द आते हुए सुना कि सात दिन हमारे परमेश्वर के सामने उन पर दोश लगाया करता था गिरा दिया गया और वे मेमने के लोहु के कारण और अपनी गवाही के वचन के कारण उस पर जैवंत हुए और उन्होंने अपने प्राणों को प्रिय न जाना यहां तक की मृत्यु भी सहली इस कारण हे स जानता है कि उसका थोड़ा ही समय और बाकी है और जब अजगर ने देखा कि मैं प्रत्वी पर गिरा दिया गया हूँ तो उस स्त्री को जो बेटा जनी थी सताया और उस स्त्री को बड़े उकाब के दो पंख दिये गए कि सांप के सामने से उड़कर जंगल में उस जगे प पानी भाया कि उसे इस नदी से भादे परंतु प्रत्वी ने उस स्त्री की सहायता की और अपना मुह खोल कर उस नदी को जो अजगर ने अपने मुह से भाई थी पी लिया और अजगर स्त्री पर क्रोधित हुआ और उसकी शेश संतान से जो परमेश्वर की आज्याओं को म पांते और ईश्यू की गवाही देने पर स्थिर हैं लडने को गया और वह समुद्र के बालू पर जा खड़ा हुआ